chromatography. आज के इस लेक्चर में हम डिटेल स्टडी करेंगे क्रोमेटोग्राफी की। देखो, ये जो क्रोमेटोग्राफी होती है ये एक तरह का सेपरेशन टेक्निक होता है, जहां पर हम आइसोलेशन, आइडेंटिफिकेशन, प्यूरिफिकेशन करते हैं क्रूड ड्रग का। आई रिपीट, अगर आपके पास कोई क्रूड ड्रग है या फिर किसी भी प्लांट का क्रूड पार्ट है, मतलब कि रॉ फॉर्म है, तो उसका आइसोलेशन, आइडेंटिफिकेशन, प्यूरिफिकेशन हम करते हैं with the help of chromatography. तो हम ये कह सकते हैं कि जो क्रोमेटोग्राफी है एक तरह का सेपरेशन टेक्निक है। यहाँ तक आपको क्लियर हुआ? जो भी आपका क्रूड ड्रग होता है उसका आइसोलेशन, आइडेंटिफिकेशन, प्यूरिफिकेशन करना क्रोमेटोग्राफी की मदद से। और क्रोमेटोग्राफी एक तरह की सेपरेशन टेक्निक है जहां पर हम मिक्सचर ऑफ केमिकल कंपाउंड में से, आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने तरह के केमिकल कंपाउंड है, तो हम ये बोलेंगे मिक्सचर ऑफ केमिकल कंपाउंड में से एक सिंगल कंपाउंड को आइसोलेट करना। तो ये जो आइसोलेशन करते हैं, ये जो हम अलग निकालते हैं with the help of chromatography निकालते हैं। तो chromatography it is a separation technique जहां पर हम मिक्सचर ऑफ केमिकल से एक सिंगल केमिकल को, एक सिंगल कॉन्स्टिट्यूएंट को सेपरेट कर सकते हैं। एंड यहाँ पर हम क्रूड ड्रग का आइसोलेशन, आइडेंटिफिकेशन, प्यूरिफिकेशन करते हैं। ये होता है क्रोमेटोग्राफी। तो सबसे पहले तो ये समझाना है। फिर आज का आपका टॉपिक है Thin layer chromatography. फिर हम समझाएंगे Thin layer chromatography क्या होता है। देखो, हमने स्टार्ट किया था B pharmacy seven semester instrumental method of analysis, और instrumental method of Analysis की यूनिट नंबर थ्री में सबसे पहले लेक्चर में हमने देखा था adsorption column chromatography, partition column chromatography, paper chromatography. और आज के लेक्चर में हम देखने वाले हैं हमारा TLC thin layer chromatography. तो जिसने पेपर क्रोमेटोग्राफी देखा था वहाँ पर मैंने पेपर यूज़ किया था, पार्टीशन का एग्जांपल है तो पार्टीशन में मैंने बता दिया था, हमने यहाँ पर एक पेपर को यूज़ किया था, ठीक है। बाकी सब कुछ सेम रहेगा। थिन लेयर में हम क्या करने वाले हैं, एक प्लेट को यूज़ करने वाले हैं। हमने यहाँ पेपर यूज़ किया था, यहाँ प्लेट यूज़ करेंगे, बस इतना सा फर्क है, सीधी सी बात है। बाकी बहुत सारा प्रोसीजर लगभग लगभग सेम ही है। Rf value क्या होती है, किस तरह से स्पोर्ट्स आते हैं, किस तरह से आपका मोबाइल फेज यहाँ पर रन करता है आपकी प्लेट के ऊपर, सब कुछ सेम प्रोसीजर है। बस यहाँ पर हम स्टेशनरी फेज को भी यूज़ लेंगे जो कि आपका सिलिका होता है, जो कि हम प्लेट पर कवर कर देंगे। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। ये आपको दिया हुआ है यूनिट नंबर थ्री में Thin layer chromatography. फिर इसके बाद एक लास्ट लेक्चर रह जाएगा इलेक्ट्रोफोरेसिस।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं Thin layer chromatography को।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी application depth of biology की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहाँ पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा depth of biology application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
क्रोमेटोग्राफी, आज के इस लेक्चर में हम डिटेल स्टडी करने वाले हैं Thin layer chromatography को। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, क्रोमेटोग्राफी को परफॉर्म करने के लिए मेरे पास एक स्टेशनरी फेज होना चाहिए और एक मोबाइल फेज होना चाहिए। मुझे यहाँ पर चाहिएगा एक chamber. This is your chamber. कौन सा चैम्बर होता है ये? TLC चैम्बर होता है। साथ ही साथ मुझे यहाँ पर चाहिए एक plate. This is your plate. Okay, एक प्लेट मुझे चाहिए। उस प्लेट के ऊपर मैं सिलिका को अप्लाई करूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सिलिका को अप्लाई कर दिया। सिलिका क्या होता है? सिलिका होता है हमारा स्टेशनरी फेज। तो हमने यहाँ पर लगा दिया सिलिका को, मतलब हमारे स्टेशनरी फेज को प्लेट के ऊपर। फिर हम यहाँ पर रख देते हैं सॉल्वेंट, और सॉल्वेंट का मतलब होता है मोबाइल फेस। क्लियर? उसके बाद हम इस प्लेट के ऊपर एक लाइन को ड्रॉ करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाइन मैंने ड्रॉ कर दी है, और ये लाइन जो है एक सेंटीमीटर ऊपर मैं ड्रॉ करूँगा। इस प्लेट का जो बेस है उस बेस से एक सेंटीमीटर के ऊपर मैं एक लाइन को ड्रॉ करता हूँ। और इस लाइन को ड्रॉ इसलिए करता हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं सैंपल रख सकूँ। ये आपका सैंपल है जिसको आपको सेपरेट करना है, और सैंपल में पोलार मॉलिक्यूल भी होंगे और नॉन पोलार नेचर के मॉलिक्यूल भी होंगे, दोनों तरह के मॉलिक्यूल होंगे। तो आपके पास क्या क्या आ गया आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपके पास स्टेशनरी फेज है, मोबाइल फेज है। तो हमें पता है कि क्रोमेटोग्राफी चाहे कोई सी भी हो, जैसे TLC है, Thin layer chromatography, तो स्टेशनरी फेज चाहिए, मोबाइल फेज चाहिए। तो आप देख सकते हैं मोबाइल फेज भी है, स्टेशनरी फेज भी है। तो चलो इन्हें हटा देते हैं, ये दोनों रिक्वायरमेंट तो पूरी हो गई, स्टेशनरी फेज भी है, मोबाइल फेज भी है। उसके बाद यहाँ पर एक चैम्बर भी हमारे पास है, साथ ही साथ एक प्लेट भी हमारे पास है, और इस प्लेट के ऊपर हमने स्टेशनरी फेज को लगाया हुआ है, मतलब कि सिलिका को लगाया हुआ है। सिलिका हो सकता है, एलुमिना हो सकता है, कई तरह के स्टेशनरी फेज हो सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर इस प्लेट के ऊपर हमने बेस से अगर मैं देखूं तो एक सेंटीमीटर की ऊंचाई पर यहाँ पर मैंने एक लाइन ड्रॉ करी थी जहाँ पर मैं सैंपल को इंट्रोड्यूस करूंगा, और सैंपल में दोनों तरह के मॉलिक्यूल होते हैं, पोलार नेचर के भी, नॉन पोलार नेचर के भी। अब आपका जो सिलिका होता है वो पोलार नेचर का होता है।
किस नेचर का होता है? पोलार नेचर का होता है। अब देखो एक बात और ध्यान रखना कि ये जो लाइन आप ड्रॉ कर रहे हैं ना, दिस वन, ये जो लाइन आप ड्रॉ कर रहे हैं, इस लाइन को आपको इसमें डिप नहीं करना। इस मोबाइल फेस के अंदर ऐसा नहीं कि आप इस मोबाइल फेस के अंदर इस तरह से डिप कर दो, इस लाइन को नहीं करना है, हटा देता हूँ मैं, नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि आपका जो सैंपल है वो डिजोल्व होके इस मोबाइल फेस में चला जाएगा। हमें ये थोड़ी ना करना है कि घुल मिल के उसी में चला जाए, हमें तो सेपरेशन करना है ना। तो आप याद रखिएगा कि ये जो लाइन है ये डिप नहीं होनी चाहिए। आपकी जो ये लाइन मैंने ड्रॉ करी है बेस से एक सेंटीमीटर ऊपर की तरफ, जहाँ पर मैंने सैंपल को इंट्रोड्यूस किया है, वो लाइन डिप नहीं होनी चाहिए आपके मोबाइल फेज में, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो ये सारा सैंपल मोबाइल फेज में चला जाएगा, जो कि फिर सेपरेट नहीं हो पाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होगा कि ये जो मोबाइल फेस का आपका लिक्विड है, ये सॉल्वेंट, ये लिक्विड, ये मोबाइल फेस कैपिलरी एक्शन की मदद से इस प्लेट के ऊपर आना शुरू होगा। इस तरह से आप देख सकते हैं प्लेट के ऊपर आना ये शुरू हो रहा है। तो जैसे जैसे ये प्लेट के ऊपर आ रहा है, अब एक बात ध्यान रखना कि अगर आपका सिलिका पोलार नेचर का होता है तो आपको जस्ट अपोजिट मोबाइल फेज लेना होता है, मतलब कि नॉन पोलार नेचर का आपका मोबाइल फेज होना चाहिए। आई रिपीट, आपके सिलिका के बेसिस पे, मतलब आपके स्टेशनरी फेज के बेसिस पे आप डिसाइड करेंगे कि आपका मोबाइल फेज कैसा होना चाहिए, जस्ट अपोजिट होना चाहिए। जैसे मान लीजिए आपका स्टेशनरी फेज जो है सिलिका, वो पोलार नेचर का है, तो आपका मोबाइल फेज हमेशा उल्टा होना चाहिए, नॉन पोलार नेचर का होना चाहिए। अब मोबाइल फेज यहाँ से जा रहा है, अब यहाँ से मोबाइल फेज जा रहा है, मोबाइल फेज किस नेचर का है? मोबाइल फेज है नॉन पोलार नेचर का। तो आपके सैंपल में, ये जो यहाँ पर आपका सैंपल था, इस सैंपल में जो भी नॉन पोलार मॉलिक्यूल होंगे वो ऊपर चलते जाएंगे। क्यों चलते जाएंगे? क्योंकि जो आ रहा है वो भी नॉन पोलार का, और अगर सैंपल में कोई भी नॉन पोलार होंगे तो आप देख सकते हैं ये ग्रीन वाले ऊपर आ गए। क्यों आ गए? क्योंकि ये आपका जो मोबाइल फेस था ये मूव करके ऊपर जा रहा है, तो इसकी संगति के लोग ये लेके जाएगा। इसकी संगति कैसी है? इसकी संगति है नॉन पोलार नेचर वाली। तो सैंपल में जो भी नॉन पोलार मॉलिक्यूल होंगे ये उसको ऊपर लेके जाएगा। अब जो पोलार मॉलिक्यूल होंगे वो धीरे धीरे आएंगे, बेचारे पीछे रह जाएंगे, बिल्कुल धीरे धीरे आएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे कंपाउंड आइसोलेट हो चुके हैं, अलग-अलग हो चुके हैं, क्योंकि जो आपके मोबाइल फेस के नेचर का था, मतलब कि आपका जो नॉन पोलार था वो तो सबसे ऊपर जाएगा, क्योंकि नॉन पोलार यहाँ से जा रहा है तो वो सबसे ऊपर मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो इस तरह से पूरा सेपरेशन चलता है जो जिस नेचर का होता है। जैसे मान लीजिए आपका stationary phase non polar nature का था, तो सैंपल में जो भी नॉन पोलार थे वो भी इस स्टेशनरी फेज के साथ बहकर आगे चले गए। तो जो सबसे आगे आए हैं ये जो हैं हाईली नॉन पोलार हैं, ये आपके नॉन पोलार हैं, ये आपके पोलार वाले हैं तो पीछे रह गए हैं। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि जो जिस भी नेचर का होगा वो उसके साथ चला जाएगा, सिंपल सी ये बात है। अब देखो यहाँ पर आप जो चैम्बर यूज़ करते हो TLC चैम्बर, ये आपको डस्ट से बचाता है। जैसे मान लीजिए कोई भी बाहर डस्ट पार्टिकल है तो वो अंदर नहीं आ पाएगा, इसको क्लोज कर देते हैं हम, है ना। तो जो भी आपका TLC चैम्बर है, इसको मैं हटा देता हूँ, थोड़ा आपको कंजस्टेड ना लगे। जो भी आपका TLC चैम्बर है वो आपको डस्ट से बचाएगा, इस तरह से पैक्ड हो जाता है। दूसरा, TLC चैम्बर पैक होने की वजह से यहाँ पर जो भी हम मोबाइल फेज़ यूज़ कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए ये प्लेट है, प्लेट के ऊपर मोबाइल फेज़ जा रहा है, तो जो भी हम मोबाइल फेज़ इस चैम्बर के अंदर यूज़ कर रहे हैं वो एवापोरेट होके बाहर नहीं निकलेगा। क्लियर है? तो एक तो डस्ट से बचेगा, एक आपका जो मोबाइल फेज़ है वो एवापोरेट नहीं होगा। ये दोनों बातें आपको क्लियर हो गई। दूसरा कि आप जो भी प्लेट यूज़ कर रहे हैं वो प्लेट इनर्ट होनी चाहिए, मतलब कि नॉन रिएक्टिव होनी चाहिए, वो किसी भी तरह का रिएक्शन शो ना करे। उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह से अलग-अलग तरह के पार्टिकल जो हैं सेपरेट होते हुए दिखाई देंगे on the basis of polarity, on the basis of non polarity, on the basis of कि किस तरह का आपका मोबाइल फेज़ है, किस तरह के आपके स्टेशनरी फेज़ है, तो उन सब के नेचर पे यहाँ पर सेपरेशन होता रहता है। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर यही सब लिखा है कि ये एक तरह की टेक्निक है, सेपरेशन टेक्निक है, जहाँ पर आप मिक्सचर्स का, मतलब कि जैसे मान लीजिए अलग-अलग तरह के आपके पास केमिकल कंपाउंड है, है ना, उनमें से एक सिंगल को आपने आइसोलेट करना तो, तो आप कर सकते हैं, मतलब कि आप मिक्सचर में से एक सिंगल को आइसोलेट कर सकते हैं। कौन सा मिक्सचर? नॉन वोलेटाइल, क्योंकि ये वोलेटाइल थोड़ी ना, एवापोरेट थोड़ी ना हो रहा, तो नॉन वोलेटाइल मिक्सचर में से एक सिंगल कॉन्स्टिट्यूएंट को, एक एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट को आप सेपरेट कर सकते हैं with the help of chromatography, और we can say thin layer chromatography. यहाँ पर आप जो ग्लास यूज़ कर रहे हैं, मैंने आपको बोला ना इस तरह से प्लेट यूज़ कर सकते हैं, ग्लास यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिक हो सकता है, एल्यूमिनियम का फॉइल भी हो सकता है, जिसके ऊपर आप सिलिका को, सेलुलोज को, एल्यूमिनियम ऑक्साइड को, किसी को भी लेयर की तरह अरेंज कर सकते हैं। ठीक है, ये बेस लाइन यहाँ पर बना रखी है एक सेंटीमीटर से। और अब Rf value क्या होती है इसको ध्यान से समझना। मैंने आपको बोला कि आपका जो मोबाइल फेज़ है वो मोबाइल फेज़ जो है कैपिलरी एक्शन की मदद से ऊपर की तरफ जाएगा। अब जब ऊपर की तरफ ये जाएगा तो यहाँ पर एक लाइन होती है जिस पे सैंपल होता है, सैंपल का जो भी नेचर है, जैसे मान लीजिए मोबाइल फेज़ आपका नॉन पोलर नेचर का है तो सैंपल में जो भी नॉन पोलर मॉलिक्यूल होंगे वो ऊपर आ जाएंगे।
ठीक है, इसके साथ ऊपर आ जाएंगे, आपका जो मोबाइल फेज ऊपर आ रहा है उसके साथ ऊपर हो जाएंगे आपके सैंपल के नॉन पोलर मॉलिक्यूल। क्लियर है। अब यहाँ पर हम Rf value की अगर डेफिनेशन देखें तो Rf value क्या होता है कि डिस्टेंस ट्रेवल बाय सॉल्यूट, ये जो ऊपर आए हैं ना सैंपल में से निकल निकल के, इनको बोल रहे हैं सॉल्यूट। तो distance travel by solute divided by distance travel by mobile phase, ये जो आपका मोबाइल फेज है जो ऊपर जा रहा है कैपिलरी एक्शन की मदद से, तो यही होता है आपका Rf value. यहाँ पर लिखा भी है distance travel by sample divided by distance travel by solvent और we can say mobile phase. यहाँ पर जो थ्योरी मैंने मेंशन करी है, अगर आपको वहाँ पर एड्सॉर्बेंट दिख जाए मतलब स्टेशनरी फेज की बात हो रही है, और अगर आपको वहाँ पर सॉल्वेंट दिख जाए मतलब कि आपके मोबाइल फेज की बात हो रही है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है आपको। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ Thin layer chromatography की, तो ये जो आपकी Thin layer chromatography है ये सिंपलेस्ट होती है, ईजीएस्ट होती है, कम एक्सपेंसिव होती है, साथ ही साथ फास्टेस्ट होती है। मतलब कि सिंपल हो गया, इजी हो गया, फास्ट हो गया और एक्सपेंसिव भी कम हो गया। यहाँ पर लिखा है फास्ट है, लिस्ट एक्सपेंसिव है, सिंपल है, ईजीएस्ट है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर आपको डायग्राम दे रखा है, इस तरह से आपको डायग्राम बना देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसी की सेम थ्योरी दे रखी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने सैंपल को इंट्रोड्यूस कर दिया, ये आपका मोबाइल फेज़ हो गया, ये आपका सिलिका स्टेशनरी फेज़ हो गया जो कि पोलर नेचर का बता रखा है। तो जो भी बताया वो सब एज it is है। उसके बाद आपको यहाँ पर सारी प्रॉपर्टीज़ दे रखी है कि जो प्लेट होती है वो केमिकली इनर्ट होनी चाहिए, नॉन रिएक्टिव होनी चाहिए, स्टेबल होनी चाहिए। रेडीमेड प्लेट्स आती है मार्केट में। और जो आप प्लेट है ना, प्लेट के ऊपर जो भी आप सिलिका ऐड कर रहे हो, मतलब कि स्टेशनरी फेज़ को ऐड कर रहे हो, तो ये जो स्टेशनरी फेज़ होता है इसको आप कैसे ऐड करोगे, या तो आप इस पर पोर कर दोगे। पोर का मतलब होता है इस तरह से डाल दिया आपने, है ना, इस तरह से डाल दिया, पोर कर दिया। या फिर सिलिका का एक सॉल्यूशन है उसमें आपने अपनी प्लेट को डिप कर दिया। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर सिलिका चढ़ाना है। तो सिलिका चढ़ाने के कई तरीके हैं, जैसे स्प्रे कर दो, सिलिका को स्प्रे कर दो प्लेट के ऊपर, या फिर आपकी जो प्लेट है उसको सिलिका में डिप कर दो, या फिर उसके ऊपर आप पोर कर दो। तो पोर कर दो, डिप कर दो, स्प्रे कर दो, किसी भी तरह से आप सिलिका को लगा सकते हैं प्लेट के ऊपर। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखा है the stationary phase on the plate has an fine particle size and also have a uniform thickness. जो भी आप स्टेशनरी फेज लगा रहे हो, जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर सिलिका को अप्लाई कर रहे हो, तो सिलिका का यहाँ पर एक यूनिफॉर्म और we can say जो थिकनेस होती है वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए।
ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर जो सिलिका के पार्टिकल है वो फाइन होने चाहिए बहुत ज़्यादा। उसके बाद चैम्बर की बात करी थी, चैम्बर में मैंने आपको बता दिया it is responsible to keep a steady environment, एक स्टेबल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है चैम्बर। जो चैम्बर होता है जहाँ पर सारा काम हो रहा है वो एक स्टेबल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है, जिसकी मदद से आपकी क्रोमेटोग्राफी अच्छे से हो जाती है। साथ ही साथ एवापोरेशन से बचाता है, जो भी आपका सॉल्वेंट है मतलब आपका मोबाइल फेज है उसको एवापोरेट नहीं होने देता और उसको डस्ट फ्री रखता है। फिर यहाँ पर आपको मोबाइल फेस के बारे में बता रखा है कि mobile phase, this phase should be particulate free. The higher the quality of purity the development of spot is better. जितना अच्छा अपना मोबाइल फेज होगा उतने अच्छे आपके स्पॉट्स भी अच्छे से आएंगे। Rf value मैंने आपको बता दिया। Rf value जो है, Rf value की रेंज होती है ज़ीरो से लेकर वन के बीच में, और अगर एक आइडियल वैल्यू की मैं बात करूं तो पॉइंट थ्री से लेकर पॉइंट एट तक। यहाँ पर वही सारी थ्योरी लिखी है कि आपको आपकी जो भी प्लेट है उसके ऊपर आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है। लाइन जो है बेस से एक सेंटीमीटर होनी चाहिए। वहाँ पर आपको सैंपल इंट्रोड्यूस करना है। फिर आपका जो सॉल्वेंट होता है और we can say mobile phase होता है वो यहाँ पर ऊपर की तरफ जाता है with the help of capillary action. यहाँ पर स्पॉट्स आपके बन जाते हैं, उसको फिर हम विजुअलाइज करते हैं with the help of UV light chamber. फिर disadvantage दे रखे हैं, thin layer chromatography plates do not have longer stationary phase. दूसरा, the results generated from the TLC are difficult to reproduce. It is only a qualitative analysis, not quantitative. ये बहुत ही बड़ा disadvantage है कि क्वांटिटेटिव नहीं है, सिर्फ क्वालिटी बताती है, क्वांटिटी नहीं बताती। The detection limit is high and therefore if you want to a lower limit detection then you can not use TLC. तो ये सारे disadvantage हो गए। उसके बाद आपको यहाँ पर application भी दे रखी है। Application तो कई तरह से है, जैसे qualitative testing of various medicine, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ क्वालिटेटिव टेस्टिंग ही कर सकते हैं। अभी हमने देखा क्वांटिटेटिव टेस्टिंग तो कर ही नहीं सकते, तो कई तरह की मेडिसिन की क्वालिटेटिव टेस्टिंग करते हैं, जैसे कि आपका sedative, local anaesthetic, anticonvulsant, tranquilizer, analgesic, antihistamines, steroids, hypnotics. TLC is extremely used in biochemical analysis such as separation or isolation of biochemical metabolites from its blood plasma, urine, body fluid, serum. Thin layer chromatography can be used to identify natural product also like oil, volatile oil, fixed oil, glycoside, wax, alkaloid. उसके बाद it is used for the purification of sample, used in the food industry to separate and identify color, sweetening agent, preservative, used in the cosmetic industry, used to study if a reaction is complete or not. Advantage की बात करूं, fewer types of equipment are used. यहाँ पर क्या यूज किया हमने, कुछ भी नहीं, एक चैम्बर, एक प्लेट।
All component of UV light is achievable to visualise. मैंने आपको बोला था जो भी आपका डॉट्स वगैरह आते हैं उनको हम यूवी लाइट के अंडर में विजुअलाइजेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ non volatile compound can easily be separated with the help of thin layer chromatography. Clear है? तो these are the advantage of chromatography, these are the applications of TLC, thin layer chromatography, these are the disadvantage of TLC and, uh, TLC chromatography experiment, procedure and Rf value भी मैंने आपको बता दी, सारी थ्योरी बता दी, Principle बता दिया, डायग्राम बता दिया और इंट्रोडक्शन बता दिया, और क्रोमेटोग्राफी होती क्या है, कैसे स्टार्ट करनी है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। Principle, introduction, methodology, Rf value, advantage, disadvantage, application. I hope आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये नोट्स आपको Depth of biology Application में मिल जाएंगे। Depth of biology Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। साथ ही साथ टेलीग्राम से जुड़ जाना, इंस्टाग्राम से जुड़ जाना। टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे सारे पोल्स, अपडेट्स, मीम्स, एमसीक्यू सब कुछ आता है और इन दोनों के लिंक और एप्लीकेशन की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर ये लिंक काम नहीं कर रही है तो आप सीधा जाइए टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे, प्ले स्टोर पे और वहाँ पर जाकर सर्च कर सकते हैं Depth of biology, आपको हम मिल जाएंगे। Subscribe and share for more, ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए और लेकर आता रहूं। Have a nice day, have a good day. जय श्री राम। Thank you.